हापुड में एक महला दरोगा को बिजली विभाग में तैनाथ Σमविदा करमचारी को पीटना उस्वे मेहेंगा पड़ गया जब करमचारी ने पिटाई से आहत होकर महला थायने की लाइन कारट दी बताय जा रहा है कि समविदा कर्मचारी संतकुमार हापुड के रामपो रोड इस्थित बिजली घर पर तैनात है दरसल संतकुमार को चितोली रोड पर क्यूवेल पर फाल्ट होने की सूच न मिली थी समविदा करमचारी संथ कुमार बिजिल ठीक करने अपने साथी के साथ बाइक पर जा रहा था तबी चितोली रोड़ पर COVID-19 के चलते तैनात महला दरोगा मनूर सकसेना ने बाइक सवार करमचारी को रोक लिया कर्मचारी के पास दिखाने पर महिला दरोगा भड़क उठी और वर्दी की हनक दिखाते हुए उसकी डंडों से पिटाई कर दी, इसके बाद कर्मचारी ने अपने अधिकारियों को मामले की जानकारी दी, मौके पर पहुंचे जई के साथ भी महिला दरोगा ने बद सलूख क की, जिसके बाद गुसाए बिजली विभा के कर्मचारियों ने महिला थाने की लाइन काट डाली. पुलिस महिला थी, मैं तार जोने जा रहा हूं, और भी आदमी निकल लेते हैं, मैं कहल लेगी, हिहां कोई बिजली बिजली वाला नहीं जाता, तार बार जोने, चलो बगए ऐसे, मैं मेरा पास देखा हूं, मेरा पास देखा हूं, उनने दूर धर के डंडा पेट में आद्ड़ो साब को खबर करीजी, आद्ड़ो साब ने जैई साब को बताया जी, जैई साब को पहुंचे हमारे मैडम थी, उनका नाम पता है आपको, मैं जैई साब को बेज रहा हूं, जैई साब गए थे हमारे, आनद मोरिया जी, एक जैई साब और दोने गए थे, उनने क अधिकारियों के हस्तक शेप के बाद महिला थाने की लाइन को दोबारा शुरू किया गया हाला कि पता चला है कि जिस दरोगा ने विजली विभ्या के कर्मचारी के साथ बत्तमीजी की थी उसकी तैनाती पुलिस लाइन में परिवार परमार्श केंद्र पर है जबकि महिला थाना इंचार ज़स सुनीता है फिलाल इस मामले में पुलिस और विजली अधिकारी कैमरे पर कुछ भी बोलने को तयार नहीं है हापोर्ट से नदीम एहमत की रिपोर्ट